सो हेलो फ्रेंड, आए दिन कई सारे जो फ्रेंड होते हैं वो ये क्वेश्चन करते हैं कि सर मैं नॉन BOE हूँ और तो क्या मुझे BOE करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। ओके, अगर मान लीजिए कोई डिप्लोमा कैंडिडेट है या बीटेक कैंडिडेट है तो उसे BOE करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, या अगर वो कर लेते हैं करते हैं BOE तो उसके क्या फ़ायदे होते हैं। ओके, तो आज की इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में डिटेल में बात करते हैं कि अगर एक नॉन BOE कैंडिडेट जो है BOE करता है तो उसे क्या-क्या फ़ायदा होते हैं। ठीक है, चाहे वो उसके करियर से रिलेटेड हो, स्किल से रिलेटेड हो, नॉलेज से रिलेटेड हो, सैलरी से रिलेटेड हो, हर एक सेक्टर में हम लोग बात करेंगे डिटेल में। तो वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होगा, वीडियो के साथ बने रहें और यदि आप इस चैनल पर नए नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए बिना समय का वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर BOE यानी कि Boiler Operation Engineer बनने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। एक कैंडिडेट है, मान लीजिए वो किसी इंडस्ट्री में काम कर रहा है और वो नॉन BOE है और फिर उसने मेहनत किया, पढ़ाई लिखाई किया, ठीक है, उसने फॉर्म भरा BOE का और फिर वो एग्ज़ाम में पास होने के बाद वो BOE सर्टिफाइड हो गया। ठीक है, तो अब उसके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं उसको हम लोग एक-एक पॉइंट करके समझेंगे। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि कोई एक फ़ायदा है, ठीक है, बस उस फ़ायदे को आपको समझना पड़ेगा जिसको मैंने पॉइंट आउट किया है। ठीक है, जैसे यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे आ, जैसे ये बॉयलर हो गया, ठीक है, बेसिक सा बॉयलर है, तो यहाँ पर मान लीजिए कोई एक कैंडिडेट है, इसने BOE सर्टिफाइड कर लिया, तो अब इसके क्या फ़ायदे होंगे। ओके, तो पहला देखिए, पहला जो पॉइंट है कि प्रोफेशनल रिकॉग्नाइजेशन। ठीक है, यानी कि अगर मान लीजिए आप नॉन BOE थे और आपने BOE कर लिया तो आप एक तरह से प्रोफेशनल, आपको ये मान्यता मिल गई कि आप किसी भी इंडस्ट्री में काम करने के लिए एक प्रोफेशनली रिकॉग्नाइज्ड है। यानी कि जैसे BOE certification is a recognised qualification that validate your skill and knowledge, it enhance your credibility in the industry। यानी कि मान लीजिए आप किसी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, आपने आप BOE हो गए, तो ये एक तरह से आपको रिकॉग्नाइज करता है कि आपके पास एक क्वालिफिकेशन है, एक वैलिडेट करता है आपके स्किल के, आपके नॉलेज को, कि आप इस काम के लिए एक पार्टिकुलर आपके पास स्किल है, नॉलेज है। ठीक है, जिससे इंडस्ट्री में आपको इसका क्रेडिट मिलता है, आपकी करियर जो होती है वहाँ पर और इन इन्हेंस होता है। ठीक है, आपकी वैल्यू जो होती है वो इंक्रीज होता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि compliance with legal requirement. Okay, अब देखिए अकॉर्डिंग टू आईबीआर अगर बात करें तो किसी भी इंडस्ट्री में अगर बॉयलर है, ओके, तो वहाँ पर उस बॉयलर को चलाने के लिए सर्टिफाइड कैंडिडेट होना आवश्यक होता है। यानी कि या तो वो बॉयलर अटेंडेंट के रूप में रहे या BOE के रूप में रहे, ठीक है। वो कैपेसिटी के ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पे स्पेशली हम लोग BOE के बारे में बात करें तो BOE से रिलेटेड बात करते हैं। ओके, तो अकॉर्डिंग टू आईबीआर ये कंपलसरी है, ये मैंडेटरी है, ये ज़रूरी है कि BOE सर्टिफिकेट होना ही चाहिए, ठीक है, ये लीगल है, ठीक है। ठीक उसी तरह जैसे बात करें आपके घर में बाइक है, ठीक है, तो बाइक चलाने के लिए ये लीगल चीज़ होता है कि आपके पास लाइसेंस होना चाहिए, ठीक है, लाइसेंस है तो ही आप बाइक चला सकते हैं एज पर गवर्नमेंट रूल्स। लेकिन ऐसा भी तो होता है ना कि जिनके पास लाइसेंस नहीं होता वो भी बाइक चलाते हैं, ठीक है, लेकिन अगर रूल्स के बारे में बात करें तो आपके पास लाइसेंस होना चाहिए। उसी तरह अगर आप बॉयलर, कोई बॉयलर इंडस्ट्री में अगर, अगर आप ऑपरेट कर रहे हैं तो उसके लिए आपके पास लाइसेंस होना चाहिए, और वो लाइसेंस जो होता है वही BOE सर्टिफिकेट जो होता है वो एक तरह का लाइसेंस होता है उस बॉयलर को ऑपरेट करने के लिए, ठीक है। तो ये एक लीगल रिक्वायरमेंट होता है। जैसे यहाँ लिखा है in many state government regulation makes BOE certification mandatory, ठीक है, यानी कि जरूरी होता है for operating boiler. This certificate is legally authorised to operate boilers, यानी कि ये लीगल होता है, ऑथराइज होता है बॉयलर को ऑपरेट करने के लिए। ओके, अब सेकेंड पॉइंट क्या है? सेकेंड पॉइंट बोला कि during the BOE certification process you you gain in depth knowledge of boiler design, maintenance, safety protocol and trouble shooting. This help you solve on ground problem effectively and become expert in your field. जब आप BOE करते हैं ना तो आपकी स्किल जो होती है वो काफ़ी इंक्रीज होती है, क्योंकि जब आप BOE सर्टिफिके-, सर्टिफिकेशन का प्रिपरेशन करते हैं तो आपको डेप्थ में नॉलेज चाहिए होता है, वो नॉलेज गेन करते हैं, डिजाइनिंग देखते हैं, मेंटेनेंस उसका देखते हैं, सेफ्टी प्रोटोकॉल देखते हैं। सेफ्टी एक बहुत बड़ा मुद्दा होती है, अ, मुद्दा होता है, तो ठीक है, सेफ्टी को लेकर ही BOE जो होते हैं वो मैंडेटरी कराए जाते हैं। ओके, तो ट्रबल शूटिंग देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम आती है, कैसे उसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, इन सभी के बारे में सीखते हैं। तो आपका एक तरह की स्किल जो होती है वो इन्हेंस होती है। ओके, जो आपका ऑन ग्राउंड प्रॉब्लम सॉल्व करने में सहायक होता है। तो एक तरह का यदि आप BOE करते हैं तो आपका स्किल जो होता है वो इन्हेंस होता है। ओके, नेक्स्ट है प्रमोशन एंड करियर ग्रोथ। अब नेक्स्ट आपको क्या बेनिफिट्स हो सकता है कि जैसे मान लीजिए आप नॉन BOE है, आपने BOE किया तो बहुत सारे इंडस्ट्री ऐसे होते हैं कि उस BOE सर्टिफिकेट के लेवल पे आपका प्रमोशन करते हैं और उससे आपका करियर भी ग्रोथ होता है। ऑलरेडी आपका प्रमोशन होगा, ठीक है। मान लीजिए आप इंजीनियर हैं, ठीक है, तो आप सीनियर इंजीनियर हो जाएंगे, ठीक है। अगर सीनियर इंजीनियर है तो हो सकता है मैनेजर हो जाएंगे। तो अब जैसे ही मैनेजर होंगे तो उस लेवल की जो सैलरी स्ट्रक्चर होती है वो इंक्रीज हो जाती है, यानी कि सैलरी भी इंक्रीज करती है। ओके, तो यहाँ पे वही चीज़ बोला कि if you are already working in industry, getting a BOE certification increase your chance of promotion and you may have opportunity to move into a senior role such as boiler manager and plant engineer as expert in your field. ठीक है, तो जो जिस काम के लिए आप एक्सपर्ट हुए हैं, अपने स्किल बढ़ाया है, तो उस काम के लिए आपको चांसेस मिलेंगे, आपका प्रमोशन होने का चांसेस ज़्यादा होता है। बहुत सारी इंडस्ट्रियाँ जो रेपुटेड प्लांट होती है वो करती भी है ऐसा। ओके, जॉब सिक्योरिटी। अब मान लीजिए आपके पास कोई एक डिप्लोमा सर्टिफिकेट था, नॉर्मल आपके पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन था, ओके, तो अब अभी तो आपके पास कोई एक सर्टिफिकेशन, एक स्पेशल सर्टिफिकेट नहीं था, लेकिन यदि आप BOE कर लेते हैं तो आपके पास एक स्पेशल सर्टिफिकेट होता है जिससे प्रोफेशनली आप जो होते हैं वो आपकी वैल्यू जो होती है वो बढ़ती है, जो कि इंडस्ट्री में इसका डिमांड जो होता है वो ज़्यादा होता है। तो जिसके वजह से क्या होता है ना कि आपका जॉब सिक्योरिटी के चांसेस जो होते हैं वो इंक्रीज कर जाते हैं, ठीक है। जिस जिनके पास अगर नहीं होता है तो उनको देखिएगा, उनका जॉब सिक्योरिटी और आपके पास अगर BOE है आपकी जॉब जॉब सिक्योरिटी, तो प्रोफेशनली अगर हम सोचेंगे कि इंडस्ट्रियल तौर के रूप में, तो इन दोनों में किसकी जॉब सिक्योरिटी ज़्यादा कही जाएगी, तो जिनके पास BOE सर्टिफिकेट है। ओके, तो ये भी इन्हेंस करता है जॉब सिक्योरिटी को। ओके, नेक्स्ट है हायर सैलरी पैकेज। तो जैसे ही आपका प्रमोशन होता है तो आपकी सैलरी पैकेज भी होता है। इन केस आप कहीं पे जॉब स्विच करते हैं तो जो आपकी करंट सैलरी होती है उससे कहीं ज़्यादा आपकी सैलरी जो होती है वो इस सर्टिफिकेट के कारण इंक्रीज कर जाती है। तो ये भी एक बेनिफिट होता है, ठीक है, नॉन BOE के कंपेरिजन में। नेक्स्ट है बेटर जॉब अपॉर्चुनिटी। तो अगर मान लीजिए किसी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं और आपको लगता है कि मुझे नहीं और बेहतर इंडस्ट्री में हमको जाना चाहिए, ठीक है, तो आपको एक तो बेहतर इंडस्ट्री में जाने का एक मौका भी मिल जाएगा। मान लीजिए छोटे मोटे प्लांट में आप काम कर रहे हैं, ठीक है, किसी प्रोसेस प्लांट में, आप चाहते हैं कि नहीं किसी बड़े प्लांट में जाने की हम कोशिश करें, तो आपके पास नॉर्मल सर्टिफिकेट होगा तो काफ़ी दिक्कत होगा, लेकिन अगर आपके पास BOE है तो आप आसानी से स्विच कर कर देंगे। और आजकल जितने भी सारे जहाँ पर भी जॉब अपॉर्चुनिटी निकाली जाती है ना, तो वहाँ पर अगर बॉयलर या पावर प्लांट से रिलेटेड कोई वर्क है तो वहाँ पे BOE सर्टिफिकेट जो होता है वो मैंडेटरी कर दिया जाता है, लगभग 90% तो मैंडेटरी ही है। तो जॉब स्विचिंग के मामले में ये या जॉब अपॉर्चुनिटी के मामले में ये आपको बहुत सहायता प्रदान करता है। ओके, तो एक हो गया BOE certified professional are in demand in industry like power plant, oil refinery, chemical plant, sugar mill, food processing unit and textile industry. जितने सारे प्लांट हैं जहाँ पर बॉयलर यूज किया जाता है वहाँ पर जो BOE होते हैं वो काफ़ी डिमांड में रहते हैं, तो वो यहाँ पर जॉब के चांसेस भी, आपकी जॉब अपॉर्चुनिटी भी है वो इंक्रीज कर जाती है, ठीक है। You can find job in reputed organisation with more career growth opportunity. जैसे छोटे प्लांट में आप काम करें, जैसा कि मैंने कहा, उस उसके बाद अगर आपको लगता है कि आप रेपुटेड प्लांट में जाना चाहते हैं तो आपकी जॉब स्विचिंग की जो चांसेस है वो इंक्रीज कर जाता है, जिससे आपकी करियर ग्रोथ होती है। बहुत सारे जैसे कैंडिडेट ऐसे भी होते हैं जो आउट ऑफ कंट्री काम करना चाहते हैं, तो बहुत सारे कंट्री ऐसे भी होते हैं जो BOE से मिले हुए स्किल और सर्टिफिकेट को मान्यता प्रदान करते हैं, ठीक है, उसकी वैल्यू देते हैं, तो वहाँ पर भी करियर ग्रोथ करने का चांसेस बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो वहाँ पर भी एक जॉब अपॉर्चुनिटी की चांसेस बनती है, आपकी करियर ग्रोथ होती है। तो इतने सारे जो होते हैं वो इसके BOE कर, एक नॉन BOE के कंपेरिजन में एक BOE कैंडिडेट का फ़ायदा होता है, ठीक। तो आई होप कि आप इजीली समझ गए होंगे कि एक नॉन BOE और एक BOE में क्या अंतर होता है। आप इजीली आप देखे होंगे अपनी इंडस्ट्री में, अगर आप किसी नॉन BOE को देखिए और किसी BOE को देखिए तो आपको BOE में और नॉन BOE में काफ़ी कुछ अंतर मिल, मिलेगा, चाहे उसके स्किल से रिलेटेड हो, उसको नॉलेज से रिलेटेड हो और एक काम करने के तरीके के नज़रिए से आप देखिए तो दोनों में आपको काफ़ी फ़र्क मिलेगा। तो ये एक बेनिफिट होता है BOE करने के लिए, ठीक है। और ऐसे भी अगर मैं अपना ओपिनियन कहूँ तो कुछ नहीं करने से अच्छा कि कुछ किया जाए, ठीक है। सर्टिफिकेट आपके पास जितने ज़्यादा होंगे, करियर ग्रोथ करने का चांसेस भी उतना ज़्यादा होता है, ठीक है। अगर हम यूँ ही मान लें कि इससे कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है, कि फ्यूचर में इसका कोई वैल्यू नहीं रहेगा, ये रहेगा, तो ये सब मानने की बातें हैं। तो बेकार की बातों पे ध्यान देने से अच्छा है कि हमें कुछ करना चाहिए, हमें अपना सर्टिफिकेट इंक्रीज करना चाहिए, अपनी क्वालिफिकेशन इंक्रीज करनी चाहिए, अपनी स्किल स्किल जो है वो इंक्रीज करना चाहिए, ठीक है। तो इसलिए मेरे नज़रिए से आपको करना चाहिए। तो I hope कि आप इसे समझोगे। बाकी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के में, तब तक के लिए जय हिंद।